हेलो दोस्तों, Aanchal Terrace Garden में आपका स्वागत है। आज है मार्च की बारह तारीख, संडे का दिन है। संडे गार्डन ओवरव्यू तो शेयर नहीं करूँगी क्योंकि पिछले हफ्ते ही मैंने आपको अपना गार्डन दिखाया हुआ है। सभी ने बहुत पसंद किया है, प्यारे प्यारे कमेंट पढ़कर बहुत ही मोटिवेशन मिलता है। एक रिक्वेस्ट और करना चाहूँगी फ्रेंड्स, यदि आप मेरे चैनल पर आते हैं और कंटेंट ज़रा भी पसंद आता है आपको, मेरे गार्डन, आपके वो मेरे फ्लावर्स ज़रा भी पसंद आते हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब का बटन ज़रूर दबा दिया करें, एक लाइक कर दिया करें, जिससे हम और मोटिवेट होते हैं और अच्छा करने का प्रयास करते हैं। तो आज की वीडियो में मैं आपको ओर्नामेंटल प्लांट फर्न दिखाऊंगी, जिसको आप कम बजट में, कम खर्च में और कम पानी कम धूप में, यदि आपके पास बालकनी है, बड़ा सा टेरिस नहीं है, जगह की कमी है, धूप वगैरह नहीं आती, तो इस प्लांट को आप ज़रूर अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं, अपने पोर्च में ऐड कर सकते हैं। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए हुए अपने टॉपिक पे आ जाते हैं। ये जो प्लांट आप देख रहे हैं वो बोस्टन फर्न का प्लांट है। इसको मैं छः महीने पहले सरकारी नर्सरी से तीस रुपये में लेके आई थी। उस समय इसमें तीन चार पत्ते ही रहे थे और अभी आप देख सकते हैं इसको अब डिवाइड करने की बारी आ चुकी है। इसको चाहूँ तो मैं डिवाइड करके कई सारे प्लांट्स रेडी कर सकती हूँ। इसकी Propagation बहुत इजीली डिवाइड करके की जाती है और साथ ही इसको एयर लेयरिंग से भी तैयार किया जाता है। जैसे नीचे जड़ निकलते रहते हैं और वो यदि मिट्टी के संपर्क में आते हैं तो नया पौधा तैयार हो जाता है। मेरे यहाँ भी ऐसा ही हुआ है, एक नया पौधा तैयार हो गया है। मैं अभी आपको दिखाती हूँ। वहाँ पर क्यारी के पास ये पॉट रखा हुआ था और जैसे ही इसके जड़ मिट्टी के संपर्क में आए तो नया प्लांट तैयार हो गया। वो देखिए वहाँ पर तो एक नया बोस्टन फर्न का पौधा तैयार हो चुका है वहाँ पर। किसी दिन उसको मैं सेपरेट कर दूँगी, पॉट में लगा दूँगी। और इसको यदि आप क्यारी में लगाते हैं तो ये तो और ज़्यादा घना हो जाएगा, क्योंकि जगह इसके लिए पर्याप्त मिलेगा और जिसके कारण इसका जो प्लांट है वो बहुत ज़्यादा फैलेगा। इसके लिए यदि पॉट की ज़रूरत है तो 10 इंच का पॉट इसके लिए सफिशिएंट है। मैंने 10 इंच के पॉट में ही इसे लगा कर रखा हुआ है। छोटे पॉट में भी आप लगा सकते हैं, छोटे पॉट में लगाएंगे तो ज़्यादा घना नहीं होगा। जैसे आप हैंगिंग बास्केट में भी इसको लगा सकते हैं, उसमें भी बहुत अच्छा दिखता है ये प्लांट। इसके जो पत्ते हैं वो इस तरह से लटकते हुए नज़र आते हैं और देखने में बहुत अच्छे लगते हैं। इसके लिए ज़्यादा धूप की ज़रूरत नहीं होती है। मॉर्निंग की एक आध घंटे की धूप मिले वैसे जगह पर आप रख सकते हैं, या फिर ब्राइट लाइट मिले दिन भर, ऐसी जगह पर भी यह प्लांट बहुत अच्छे से ग्रोथ करता है। इसका जो ग्रोविंग पीरियड होता है वो समर और रेनी सीजन में होता है। जो विंटर सीजन होता है वो इसके लिए डोरमेंसी पीरियड होता है। उस समय इसकी ग्रोथ कम हो जाती है, प्लांट मरता तो नहीं है लेकिन हाँ ग्रोथ है वो जो कम हो जाती है। और इसके लिए फर्टिलाइज़र की भी ज़रूरत नहीं होती है, क्योंकि ये एक परमानेंट प्लांट होता है, ओर्नामेंटल प्लांट होता है। तो हम अपने परमानेंट और ओर्नामेंटल जो शो प्लांट होते हैं उनको साल में दो ही बार फर्टिलाइज करते हैं। एक तो फरवरी मार्च का महीना होता है और एक सितंबर अक्टूबर का महीना होता है। तो इसी साल में दो बार आप इनको सॉलिड फर्टिलाइज़र दे दिया करें, उसके बाद इनको फर्टिलाइज़र देने की भी ज़रूरत नहीं है। और यदि आप चाहते हैं कि फर्टिलाइज़र देना है तो दो तीन महीने में एक बार आप लिक्विड फर्टिलाइज़र एन पी के उन्नीस उन्नीस का बनाकर तैयार करके एक चम्मच को एक लीटर पानी में घोल कर स्प्रे कर सकते हैं और मिट्टी में भी डाल सकते हैं। यह प्लांट बहुत अच्छे से ग्रोथ करेगा। जब से मैं इसे लेके आई हूँ नर्सरी से, उसी समय मैंने फर्टिलाइज़र तैयार करके प्लांट को लगाया है। उसके बाद छः महीने हो गए हैं इसको मैंने कोई भी फर्टिलाइज़र नहीं दिया है और इसकी ग्रोथ आप देख सकते हैं कितने अच्छे से हो रही है। तो ये सारी चीज़ें इस प्लांट के लिए ज़रूरी है। कम केयर, कम खर्च में यह प्लांट बहुत सुंदर दिखने वाला होता है। फर्न की वैरायटी है, फर्न में तो बहुत सारे फर्न मिलते हैं, लेकिन ये जो बोस्टन फर्न है वो बहुत प्यारा लगता है। ये देख सकते हैं फ्रेंड्स। और प्राइवेट नर्सरी में इसका प्लांट आपको 40 से 50, ज़्यादा से ज़्यादा 60 रुपए में मिल जाएगा। और देखिए इस तरह से जड़ होते हैं नीचे में, ये देख रहे हैं, ये लटक रहे हैं ना, जड़ है ये। और ये जैसे ही मिट्टी में टच होते हैं तो नया प्लांट तैयार हो जाता है और इसी से नए नए पत्ते निकलते हैं। ये देखिए नीचे से ही निकलते हैं। तो आज की वीडियो में यही शेयर करना था। ये खूबसूरत प्लांट आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Happy gardening, bye, thank you.